Welcome you in our channel Doctor Agriculturist. I am Devendra Chaudhary. In this video we are going to compare the all three rust of wheat. वो कौन कौन से rust हैं? Stem rust, brown rust and yellow rust. Black rust, brown rust and yellow rust. इनके सिनोनेम हैं। ब्लैक rust को स्टेम rust कहते हैं, ब्राउन rust को लीफ rust भी कहते हैं और येलो rust को स्ट्राइप rust कहते हैं। इनके causal organism, black rust is caused by Puccinia graminis tritici, brown rust is caused by Puccinia recondita या Puccinia triticina, yellow rust is caused by Puccinia striiformis. फिर देखते हैं इसके symptoms. पहले इसका अपीयरेंस है वो कहाँ कहाँ आता है। ब्लैक rust लीफ शीथ और स्टेम में आता है और रेयरली लीव्स में और ईयर्स में भी आता है। ब्राउन rust मोस्टली लीव्स में आते हैं और रेयरली ये लीफ शीथ में भी आते हैं। येलो rust लीव्स में आते हैं और सीवियर कंडीशन में लीफ शीथ में भी आ सकते हैं। Pattern of the symptom, black rust के जो पुस्टूल्स होते हैं वो स्कैटर्ड होते हैं, फैले हुए रहते हैं, बिखरे हुए रहते हैं। ब्राउन rust के भी जो पुस्टूल्स हैं वो भी स्कैटर्ड होते हैं, लेकिन येलो rust के जो पुस्टूल्स हैं वो स्ट्राइप में आते हैं, एक पट्टी में आते हैं। Colour of the symptom, black rust में रेडिश ब्राउन कलर का पुस्टूल्स बनेगा, ब्राउन rust में ऑरेंज ब्राउन कलर का और येलो rust में लेमन येलो कलर का। Occurrence in North India, North India में ब्लैक rust मार्च के महीने से स्टार्ट होगा और अप्रैल तक आएगा। ब्राउन rust जनवरी फरवरी में आता है और येलो rust सबसे पहले आता है दिसंबर जनवरी में। Shape and size of the symptom, so black rust में ओब्लोंग और इलोंगेटेड पुस्टूल्स बनते हैं। ये आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये ऐसे इलोंगेटेड होते हैं। ब्राउन rust में ओवल शेप के आते हैं, अंडाकार। येलो rust में भी ओवल शेप के होते हैं और इनका साइज बहुत ही स्मॉल होता है। ये पिन हेड साइज के होते हैं। जो सुई होती है ना, सुई, उसका जो टिप होता है ना, जितना स्मॉल उतने साइज के होते हैं ये। यूरेडोस्पोर ब्लैक rust में ओवल शेप के होते हैं और चार जर्म पोर बनाते हैं। जैसे ये है ओवल शेप का, और जब ये जर्मिनेशन करेगा तो चार जर्म ट्यूब बनाएगा।
ब्राउन rust में राउंडेड होता है, गोलाकार होता है और इसमें सात से दस जर्म पोर प्रेजेंट होते हैं। येलो rust में भी राउंडेड होता है और छः से सोलह जर्म पोर होते हैं। फिर इसकी similarity, uredospores are similar to teliospore. जैसा कि ब्लैक rust में यूरेडोस्पोर दिखाई देता है, वैसे ही इसका टीलियोस्पोर भी रहता है। लेकिन ब्राउन rust और येलो rust में इसके जो टीलियोस्पोर हैं वो यूरेडोस्पोर से अलग दिखाई देते हैं। अब देखते हैं टीलियोस्पोर। ब्लैक rust में स्पिंडल शेप के होते हैं और इसका जो अपेक्स है वो पॉइंटेड होता है। अपेक्स मतलब इसका जो टिप है, एक सिरा, वो ऐसे पॉइंटेड होता है। ब्राउन rust में राउंडेड होता है और येलो rust में फ्लैट होता है। पैराफाइसिस ब्लैक rust में एब्सेंट होता है और इन दोनों में प्रेजेंट होता है। टीलियोस्पोर्स कहाँ बनते हैं? ब्लैक rust में स्टेम में बनता है, ब्राउन rust में और येलो rust में लोअर सरफेस ऑफ Leaf में बनता है। Maximum temperature for the black rust is 37 degree centigrade, मतलब ये हायर टेम्परेचर में भी आ सकता है। ब्राउन rust के लिए 29 डिग्री सेंटीग्रेड, येलो rust के लिए 23 degree centigrade. Optimum temperature 23 to 25 degree centigrade, मतलब इस तापमान में ब्लैक rust बहुत ज़्यादा मात्रा में आता है। ब्राउन rust 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड में आता है और येलो rust के लिए 13 टू 15 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए, मतलब कम तापमान चाहिए। मिनिमम टेम्परेचर 5 डिग्री, 5 डिग्री और 2 डिग्री सेंटीग्रेड का है। Alternate host, alternate host collateral host से अलग होते हैं। ऐसा होस्ट जो कि लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए ज़रूरी होता है उसे कहते हैं अल्टरनेट होस्ट। ब्लैक rust का अल्टरनेट होस्ट है बर्बेरिस और महोनिया। ब्राउन rust का है थैलिक्ट्रम और आइसोपायरोन। और येलो rust का अल्टरनेट होस्ट अभी तक हमें पता नहीं है। Distribution, black rust south India और सेंट्रल इंडिया में ज़्यादा आते हैं। Brown rust all over India में आता है और येलो rust नॉर्थ इंडिया में आता है। इकोनॉमिक लॉस, ब्लैक rust से इकोनॉमिक लॉस नॉर्थ इंडिया में कम है, ब्राउन rust में मीडियम है और येलो rust से इकोनॉमिक लॉस सबसे ज़्यादा होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो disease है वो दिसंबर के महीने से ही स्टार्ट हो जाता है, तो पहले आएगा तो ज़्यादा देर तक खाएगा, तो इसीलिए इकोनॉमिक लॉस इससे ज़्यादा होता है।
To download lecture notes in PDF format, please join my Telegram channel. To join my channel, either you can scan this QR code or you can search doctor underscore agriculturist in Telegram. If you find this video useful, so like and share my videos and please subscribe to my channel. Thank you for watching this video. Happy reading and keep improving yourself.